जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण जीके जीएस चैनल पर। साथियों, अभी के क्लास में हम लोग देखेंगे यूपी पुलिस की जो नई वैकेंसी निकल करके आई है 2024 की, जिसका अभी फॉर्म अप्लाई हो रहा है, 16 जनवरी तक फॉर्म अप्लाई होगा और इसका एग्जाम भी साथियों 16 फरवरी को ही दे दिया था, ठीक है। बट 16 फरवरी को इसका एग्जाम अभी कैंसिल करके 20 मार्च कर दिया गया है। तो जो भी बच्चे अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं वो जाकर के फटाफट फॉर्म को अप्लाई करें, क्योंकि 16 जनवरी के बाद आप लोग का फॉर्म अप्लाई नहीं होगा। ये लास्ट आप लोग का 4-5 दिन ही बचे हुए हैं, तो फॉर्म जल्दी से फटाफट अप्लाई करिए, क्योंकि इसका जो प्रोसेस है बहुत ही फास्ट होने वाला है और तुरंत ही आप लोग को जॉब भी प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए अभी से आप लोग इसका तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, अगर आप लोग अभी तक तैयारी को स्टार्ट नहीं किए हैं तो। तो देख सकते हैं आप लोग जो यूपी Police Constable के लिए हम लोग जिस बुक का तैयारी करेंगे वो प्लेटफॉर्म पब्लिकेशन का बुक है, जिसमें देखिए टोटल ट्वेंटी सेट्स दिए गए हैं। और हम लोग आज का क्लास है हम लोग का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर 1 है, यानी कि हम लोग का आज का पहला नंबर प्रैक्टिस सेट है। तो आइए इसको कवर करते हैं। और जो भी बच्चे अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं, एक फिर बार फिर से बोल रहे हैं, जाकर के फटाफट फॉर्म भरिए, क्योंकि अभी भी फॉर्म का जो साइट है वो स्लो चलने लगा है अभी से ही। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज का देखिए पहला नंबर क्वेश्चन कर रहा है एवोगाड्रो का नियम निकालने में उपयोगी है। तो देखिए एवोगाड्रो का नियम निकालने में उपयोगी यहाँ पर गैसों की परमाणुकता हो जाएगा, फिर से गैसों का अणुभार भी हो जाएगा, कुछ गैसीय यौगिकों के अणुसूत्र भी हो जाएगा, यानी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर उपयुक्त सभी। एवोगाड्रो का नियम निकालने में उपयोगी यहाँ पर तीनों दिया गया है, तीनों हो जाएगा उपयुक्त सभी। और इसके साथ साथ आप लोग याद रखिएगा कि एवोगाड्रो का नियम निकालने में उपयोगी गैसों का आयतन ज्ञात करने में भी होता है, अणु एवं परमाणु के बीच अंतर करने में, गैसों का अणुसूत्र स्थापित करने में भी होता है। तो ये सभी चीजें आप लोग याद रखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो भी हम पॉइंट बतलाते हैं आप लोग इसको नोट करते रहिएगा। देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन है, ग्रेफाइट में स्तरित जालक, ग्रेफाइट में स्तरित जालक होता है तथा इसकी परतें जुड़ी रहती है। तो सही आंसर हो जाएगा इसकी परतें जो है वह वांडर वाल्स बलों के द्वारा जुड़ी रहती है। Option number C right answer हो जाएगा। ग्रेफाइट में स्तरित जालक होता है तथा इसकी परतें जो है वांडर वाल्स बलों के द्वारा जुड़ी रहती हैं। और इसके साथ याद रखिएगा हमारे भाइयों कि जो ग्रेफाइट यहाँ पर दिया गया है, ग्रेफाइट कार्बन का रवादार अरूप होता है, ठीक है। ग्रेफाइट कार्बन का रवादार अरूप है और यह ऊष्मा एवं विद्युत का सुचालक भी होता है। ग्रेफाइट ऊष्मा एवं विद्युत का सुचालक होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है आप लोग का, डीएनए वाला ये क्वेश्चन बहुत बार पूछता है। डीएनए में प्यूरिन, डीएनए में प्यूरिन क्षार है, तो कौन सा हो जाएगा? डीएनए में प्यूरिन क्षार है, एडिनिन एवं गुआनिन हो जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा। Option number B right answer होगा आप लोग का। डीएनए में प्यूरिन क्षार है, एडिनिन एवं गुआनिन हो जाएगा। Option number B right answer होगा। इसको याद रखिएगा भाइयों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग मिस मत करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फोर नंबर क्वेश्चन। जीवन का रासायनिक विकास सिद्धांत किसका है? जीवन का रासायनिक विकास सिद्धांत किसका है? सही आंसर हो जाएगा ये ओपिरियन का है। Option number C right answer हो जाएगा। जीवन का रासायनिक विकास सिद्धांत ओपिरियन का है। और आप लोग यहाँ पर देखिए ध्यान से थोड़ा सा पढ़िएगा भाइयों, एक बहुत ही अच्छा पॉइंट बतलाने वाले हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है हम लोग का जीवन का रासायनिक विकास सिद्धांत, ठीक है, तो वो हो गया आपका ओपेरियन का। मगर सिर्फ पूछ दे कि यहाँ पर अगर सिर्फ पूछ दे कि विकास का सिद्धांत, क्या सिर्फ और सिर्फ अगर पूछ दे यहाँ पर कि विकास का सिद्धांत जो है यह किसका है, तो इसको याद रखिएगा कि चार्ल्स डार्विन ने दिया था ये, ठीक है। विकास का सिद्धांत किसका है, तो चार्ल्स डार्विन का है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा था जीवन का रासायनिक विकास सिद्धांत, तो ओपेरियन का है। और अगर एग्जाम में पूछ दे कि विकास सिद्धांत, ए, अगर एग्जाम में पूछ दे कि विकास का सिद्धांत किसका है, तो चार्ल्स डार्विन ने दिया था, इसको भी याद रखिएगा। Next question five number question, modem किससे जुड़ा होता है? मोडेम जो है यह किससे जुड़ा होता है? सही आंसर हो जाएगा मोडेम फोन लाइन से जुड़ा होता है। Option number D right answer हो जाएगा, मोडेम जो है फोन लाइन से जुड़ा होता है। और मोडेम को मॉड्यूलर एवं डी मॉड्यूलर भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। मोडेम को मॉड्यूलर एवं डी मॉड्यूलर भी कहा जाता है। Next question six number question करा है एंट अमीबा जिंजीवोलिस कहाँ पाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा एंट अमीबा जिंजीवोलिस जो है यह पायरिया की पस पॉकेट में पाया जाता है। Option number C right answer हो जाएगा एंट अमीबा जिंजीवोलिस पायरिया की पस पॉकेट में पाया जाता है और यह मुंह में दुर्गंध उत्पन्न करता है, इसको भी याद रखिएगा, यह मुंह में दुर्गंध उत्पन्न करता है। और मलेरिया, पेचिस, कालाजार, पायरिया तथा सोने की जो बीमारी होती है ये सभी रोग जो है प्रोटोजोआ के कारण होता है, ठीक है, ये सभी रोग प्रोटोजोआ के कारण होता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन करा है। सेवन नंबर क्वेश्चन करा है हमारे साथियों कि खजुराहो का स्मारक समूह किस राजवंश से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा खजुराहो का जो स्मारक समूह है वह पूछ रहा है किस राजवंश से संबंधित है ना, तो देखिए यहाँ पर चंदेल हो जाएगा, चंदेल राजवंश से संबंधित है। Option number A right answer हो जाएगा, खजुराहो का स्मारक समूह चंदेल राजवंश से संबंधित है। और इसके साथ आप लोग याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा हमारे साथियों, बहुत ही अच्छा पॉइंट है, ठीक है। यह मध्य प्रदेश के छत्तीसपुर जिले में स्थित है, ठीक है। और खजुराहो में पचासी मंदिरों का निर्माण का उल्लेख मिलता है, याद रखिएगा खजुराहो में पचासी मंदिरों के निर्माण का उल्लेख मिलता है। और यहाँ पर अवस्थित मंदिरों में हिंदू एवं हिंदू एवं जैन धर्मों के संबंधित है, ठीक है। यहाँ पर अवस्थित मंदिरों जो हैं वो सभी मंदिरों हिंदू एवं जैन धर्मों से संबंधित है। और इन मंदिरों की जो शैली है वो नागर है। इन मंदिरों की शैली कौन सी है? तो नागर शैली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर क्वेश्चन, देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन, अशोक महान दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व किस वंश के शासक थे? तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए मौर्य वंश के शासक थे। Option number C right answer हो जाएगा मौर्य वंश के शासक थे। अशोक महान दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व मौर्य वंश के शासक थे। और इसके साथ साथ आप लोग याद रखिएगा कि अशोक जो है यह मौर्य राजाओं में सबसे महान शासक था। अशोक मौर्य राजाओं में सबसे महान शासक था। और अशोक जो है इनके जैसे बिंदुसार का पुत्र था, ठीक है। अशोक के, अशोक जो है यह बिंदुसार का पुत्र था, यानी कि बिंदुसार अशोक के पिता हुआ करते थे। चलिए आगे देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन, साथियों अगर सेशन अच्छा लग रहा है, आप लोग के लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, हमें भी सपोर्ट करिए हमारे भाइयों, हम भी आपके बिहार से ही बिलोंग करते हैं, आप लोगों के लिए कोशिश करते हैं कि आप लोग की जो तैयारी है वो बहुत ही मजबूत बना पाए। तो चलिए आगे देखते हैं 9 नंबर क्वेश्चन कह रहा है पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा के लिए लगने वाले समय की गणना करने वाला प्रथम भारतीय भूगोल शास्त्री कौन थे? सही आंसर हो जाएगा भास्कराचार्य थे। Option number C right answer हो जाएगा भास्कराचार्य थे। पृथ्वी के द्वारा सूर्य की परिक्रमा के लिए लगने वाले समय की गणना करने वाले प्रथम भारतीय भूगोलवेत्ता कौन थे? तो भास्कराचार्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 10 नंबर क्वेश्चन करा है मूल भारतीय संविधान में कितने भाग थे? तो देखिए मूल भारतीय संविधान में टोटल 22 भाग थे। Option number A right answer हो जाएगा। मूल भारतीय संविधान में कितने भाग थे? तो 22 भाग थे, इसको याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अच्छा एक चीज और आप लोग याद रखिएगा कि देखिए मूल संविधान में 22 भाग तो थे ही, इसके साथ आप लोग याद रखिएगा कि 22 भाग अनुच्छेद 395 और अनुसूची 8 थी। याद रखिएगा मूल संविधान में 22 भाग, अनुच्छेद 395 और अनुसूची 8 थी, ठीक है। और वर्तमान में अगर पूछ दे करंट में भारतीय संविधान में अनुसूची कितनी है, तो वर्तमान में भारतीय संविधान में अनुसूची 12 है। याद रखिएगा वर्तमान में, वर्तमान में भारतीय संविधान में अनुसूची 12 है और भाग जो है वह 25 भाग है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 11 नंबर क्वेश्चन। साथियों अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, आप लोग से रिक्वेस्ट है हमारे भाइयों, प्लीज हमें भी सपोर्ट करिए हमारे प्रिय मित्र। आगे बढ़ते हैं 11 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने की थी? तो देखिए बंगाल के किस शासक का नाम पूछ रहा है, तो धर्मपाल ने किया था। Option number A right answer हो जाएगा, धर्मपाल ने किया था। विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना जो है बंगाल के शासक कौन थे? तो धर्मपाल ने किया था। और वर्तमान समय में यानी कि करंट समय में बिहार के भागलपुर जिले का अंतिचक गांव है, बिहार के भागलपुर में एक अंतिचक गांव है जहां पर पहले जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय था, ठीक है। और नालंदा और विश्व, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला एक ही था, उसका नाम क्या था अगर पूछ दे तो याद रखिएगा बख्तियार खिलजी था। नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय, इन दोनों विश्वविद्यालयों को नष्ट करने वाला एक ही व्यक्ति था, नाम क्या था उसका? तो बख्तियार खिलजी था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 12 नंबर क्वेश्चन। कह रहा है वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान जो है यह स्थित है, तो कहां पर स्थित है? देखिए साथियों यह आप लोग को बहुत बार बतला चुके हैं। राइट आंसर हो जाएगा देहरादून में स्थित है। Option number D right answer होगा, देहरादून में स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है भाइयों? तो देहरादून में यानी कि उत्तराखंड में स्थित है। और देखते हैं कि अगर पूछ दे इसका स्थापना अगर कब हुआ था, अगर पूछते वन अनुसंधान का स्थापना कब हुआ था तब क्या बतलाइएगा आप लोग?
चलिए नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए बोलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप लोग जरूर नोट करते रहेगा। देखिए वन अनुसंधान की जो स्थापना है वह 1906 में हुई थी। कब हुई थी? तो 1906 में हुई थी, ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। और राष्ट्रीय, इसके साथ साथ याद रखिएगा, एक बहुत अच्छा पॉइंट बतला रहे हैं, अभी नोट करिए जल्दी फटाफट। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान जो है यह हैदराबाद में स्थित है। यहाँ पर जो हैदराबाद दिया गया है, यहाँ पर राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं थर्टी नंबर क्वेश्चन। कह रहा है लक्षद्वीप के लोग निम्नलिखित में से कौन सी भाषा बोलते हैं? लक्षद्वीप के जो लोग हैं वह इन चारों में से कौन सी भाषा का, भाषा का प्रयोग किया करते हैं? सही आंसर हो जाएगा मलयालम भाषा बोलते हैं। Option number A right answer हो जाएगा, मलयालम भाषा बोलते हैं। लक्षद्वीप के लोग जो है वह मलयालम भाषा बोलते हैं। और इसके साथ साथ ही आप याद रखिएगा, यहाँ पर जो तमिल दिया हुआ है सी नंबर में, इसको याद रखिएगा कि तमिल भाषा जो है दक्षिण भारत की प्राचीनतम भाषा है। तमिल भाषा दक्षिण भारत की प्राचीनतम भाषा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फोर्टी नंबर क्वेश्चन। कह रहा है संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? सही आंसर हो जाएगा भाग नाइन में दिए गए हैं। Option number A right answer हो जाएगा। संविधान के भाग नौ में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं, इसको याद रखिएगा। और इसके साथ आप लोग याद रखिएगा हमारे भाइयों कि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। याद रखिएगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। और एक और एक अच्छा पॉइंट याद रखिएगा, आप लोग नोट कर लीजिए, बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि जो पंचायती राज व्यवस्था है यह कब प्रारंभ हुआ था। अगर ये पूछ दे, क्योंकि ये बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि पंचायती, पंचायती राज व्यवस्था यह कब प्रारंभ हुआ था, तो राइट आंसर हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था जो है 2 अक्टूबर 1959 को नागौर जिले, जो कि नागौर जिला राजस्थान में है, वहां से प्रारंभ हुआ था। कब हुआ था? तो याद रख लीजिए 2 अक्टूबर 1959 को प्रारंभ हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 50 नंबर क्वेश्चन। कह रहा है न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स किसका अध्ययन है? सही आंसर हो जाएगा न्यूमिस्मेटिक्स जो है यह संबंध यहाँ पर एक तरह से सिक्कों के अध्ययन से है। याद रखिएगा कि यहाँ पर ऑप्शन वाइज आप लोग बोल सकते हैं कि न्यूमिस्मेटिक्स जो है यह सिक्के का अध्ययन है। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 60 नंबर क्वेश्चन, सेबी से तात्पर्य है। तो देखिए सेबी का सही सही मायने में यहाँ पर फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा सेबी का तात्पर्य कौन सा हो जाएगा? तो देखिए securities and exchange board of India होता है। ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं securities and exchange board of India, option number B right answer हो जाएगा। सेबी से तात्पर्य securities and exchange board of India. और इसके साथ याद रखिएगा कि सेबी की जो स्थापना है यह 12 अप्रैल 1988 में हुई है। कब? तो याद रखिएगा डेट नोट, नोट कर लीजिए, लिख रहे हैं 12 अप्रैल 1992 में सेबी की स्थापना हुई है। और सेबी का मुख्यालय अगर पूछते कहाँ पर है, तो सेबी का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। सेबी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नोट करिए, मुंबई में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 70 नंबर क्वेश्चन।
करा है पेसो किस देश की मुद्रा है? पेसो जो है देखिए बहुत सारे देश की मुद्रा है, मगर यहाँ पर ऑप्शन वाइज यहाँ पर मेक्सिको दिया गया है तो मेक्सिको राइट आंसर हो जाएगा। पेसो जो है यह मेक्सिको देश की यहाँ पर मुद्रा है। और इसके साथ साथ आप लोग याद रखिएगा कि पेसो और भी कई सारे देश का मुद्रा है, जैसे कि अर्जेंटीना हो गया, चिली हो गया, कोलंबिया हो गया, फिलीपींस हो गया, क्यूबा हो गया, उरुग्वे हो गया। इन सभी जगहों का पेसो जो है मुद्रा है। और इसके साथ आप लोग एक और पॉइंट याद रखिएगा कि यहाँ पर जो मेक्सिको यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वाइज, मेक्सिको की अगर राजधानी पूछ दे तो क्या बतलाइएगा, नोट कर लीजिए फटाफट। मेक्सिको की जो राजधानी है वह मेक्सिको सिटी है। मेक्सिको की राजधानी कौन सी है? तो मेक्सिको सिटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 80 नंबर क्वेश्चन। कह रहा है लाइफ ऑन माय टर्म्स किसकी आत्मकथा है? सही आंसर हो जाएगा लाइफ ऑन माय टर्म्स जो है शरद पवार की आत्मकथा है। Option number A right answer. Life on my terms जो है यह शरद पवार की आत्मकथा है। और इसके साथ याद रखिएगा कि जो शरद पवार है ना, यहाँ पर जो शरद पवार दिया गया है ऑप्शन नंबर ए में, इनसे बहुत अच्छा पॉइंट याद रखिएगा कि शरद पवार राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक, शरद पवार राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक, अध्यक्ष तथा महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं। शरद पवार राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक, अध्यक्ष तथा महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 90 नंबर क्वेश्चन। कह रहा है लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इसने हजरत महल ने किया था। किसने? तो हजरत महल ने किया था। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व जो है हजरत महल ने किया था। और एक पॉइंट याद रखिए कि हजरत महल को महक परी के नाम से भी जाना जाता है। हजरत महल को महक परी नाम से भी जाना जाता है। और हजरत महल जो है अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी थी। ठीक है, हजरत महल अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी हुआ करती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। कर रहा है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में लिंगानुपात 2011 के जनगणना के अनुसार राष्ट्रीय औसत से अधिक है। देखिए साथियों, आप लोग यहाँ पर बतला दें कि अभी जो बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ है उसमें 2011 के जनगणना के अनुसार 2011 के जो जनगणना हुआ था उस पर आप लोग के लगभग 3-4 क्वेश्चन आए हुए हैं। तो ठीक उसी तरह से जो अभी यूपी पुलिस का एग्जाम होगा उसमें भी 2011 की जनगणना से बहुत ज़्यादा संभावना हो रही है कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो आप लोग 2011 से जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं 2011 की जनगणना से, सभी क्वेश्चन को आप लोग रट जाइए, क्योंकि 2011 की जनगणना का जो टॉपिक है वो हर बार एग्जाम्स में पूछ ही रहा है, तो ज़्यादातर अभी संभावना है कि पूछेगा ही। तो कह रहा था क्वेश्चन कि भारत के निम्नलिखित राज्य में से किस एक में लिंगानुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है? सही आंसर हो जाएगा झारखंड में। Option number A right answer होगा झारखंड में। और देखिए कि जो 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात है <clears throat> वो 943 है। कितना है?
943 है। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात कितना है? तो 943 है। और 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड का, झारखंड का लिंगानुपात कितना है, जो कि यहाँ पर सबसे अधिक पूछ रहा था ना कि औसत सबसे अधिक किसका है, तो झारखंड का है, और पूछे कितना है तो 948 है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 21 नंबर क्वेश्चन। साथियों अगर सेशन अच्छा लग रहा है, आप लोग के लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों मित्रों के पास, सपोर्ट करिए हमारे भाइयों। बार बार रिक्वेस्ट है आप लोग से, प्लीज हमें सपोर्ट करिए। 21 नंबर क्वेश्चन है हम लोग का, निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर भागीरथी एवं अलकनंदा नदियां मिलती है? तो कहां पर मिलती है? सही आंसर हो जाएगा देवप्रयाग में। Option number A one right answer हो जाएगा देवप्रयाग में। देवप्रयाग में भागीरथी एवं अलकनंदा नदियां मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर क्वेश्चन कह रहा है नोबेल शांति पुरस्कार किस नगर में दिया जाता है? नोबेल शांति पुरस्कार जो है किस नगर में दिया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ओस्लो में दिया जाता है। Option number C right answer. Nobel शांति पुरस्कार कहां पर दिया जाता है? तो ओस्लो में दिया जाता है। और नोबेल पुरस्कार जो है नोबेल फाउंडेशन के द्वारा, नोबेल पुरस्कार नोबेल फाउंडेशन के द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में 1901 में दिया जा रहा है। ठीक है, कब? 1901 से। चलिए आगे बढ़ते हैं, 23 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Sea of tranquillity, sea of tranquillity है, ट्रांक्विलिटी निम्नांकित में से किसके संबंध में इस्तेमाल किया जाता है? तो किसके संबंध में उपयोग किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा चंद्रमा। Option number D right answer चंद्रमा। चंद्रमा पर दिखने वाले काले धब्बे को सी ऑफ ट्रांक्विलिटी नाम दिया गया है। चंद्रमा पर दिखने वाले काले धब्बों को सी ऑफ ट्रांक्विलिटी नाम दिया गया है। और नील आर्मस्ट्रांग जो थे, नील आर्मस्ट्रांग पहला व्यक्ति थे जो कि चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखते थे। ठीक है, पूछ देगा एग्जाम में कि चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले कौन थे, तो नील आर्मस्ट्रांग थे। ठीक है, और चंद्रमा का सर्वोच्च शिखर अगर पूछते कि कौन सा है, तो चंद्रमा का सर्वोच्च शिखर पर्वत अगर पूछते कौन सा है, तो याद रखेगा लिबनाटिज है। कौन सा है? लिबनाटिज जो है, लिबनाटिज पर्वत यह चंद्रमा का सर्वोच्च शिखर है। ठीक है, चलिए देखते हैं 24 नंबर क्वेश्चन। कर रहा है 24 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में न्यूनतम है? तो कौन सी चट्टान प्रणाली जो है जो कि भारत में न्यूनतम है? सही आंसर हो जाएगा, देखिए गोंडवाना हो जाएगा, यहाँ पर गोंडवाना चट्टान प्रणाली होगा। Option number D right answer. प्रश्न के अनुसार जो दिया गया है ऑप्शन, तो प्रश्न के अनुसार गोंडवाना चट्टान प्रणाली जो है भारत में न्यूनतम चट्टान है। ठीक है, चलिए देखते हैं 25 नंबर क्वेश्चन। कर रहा है भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है, तो भारत का सर्वाधिक आबादी वाला जो द्वीप है वो कौन सा हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सॉलसेट द्वीप है। Option number D right answer हो जाएगा सॉलसेट द्वीप है। ठीक है, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा होगा? सॉल्सेट द्वीप है। और इसके साथ याद रखिएगा कि जो सॉल्सेट द्वीप पर ही मुंबई नगर अवस्थित है, ठीक है, सॉल्सेट द्वीप पर ही मुंबई जो है अवस्थित है। और विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला जो है वह नगर टोक्यो है। विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला नगर कौन सा है? तो टोक्यो है, जो कि जापान में पड़ता है। चलिए देखते हैं 26 नंबर क्वेश्चन, भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसकी, किसकी तटरेखा जो है सबसे लंबी है? तो कौन सा राज्य का तटरेखा सबसे लंबी है भारत में? सही आंसर हो जाएगा गुजरात का, क्योंकि ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको नोट रखिएगा, याद रखिएगा भाइयों, इंपॉर्टेंट पॉइंट में नोट कर लीजिए, एग्जाम से दो दिन पहले आप लोग उसको रिवीजन कर लीजिएगा। कर रहा था भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी जो है गुजरात की है। Option number D right answer हो जाएगा, गुजरात की है। और अगर पूछ दे कि कितना है तो क्या बतलाइएगा, नोट कर लीजिए। तब देखिए गुजरात राज्य की तटरेखा जो है 1214.7 किलोमीटर लंबी है। कितनी? 1214.7 किलोमीटर लंबी है, ठीक है। गुजरात की तटरेखा 1214.7 किलोमीटर लंबी है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 27 नंबर क्वेश्चन, सधीर किस शास्त्रीय नृत्य शैली का प्राचीन नाम है? तो सधीर पूछ रहा है, तो ध्यान रखिएगा सधीर जो है भरतनाट्यम नृत्य शैली का प्राचीन नाम है, ठीक है। सदीश जो है यह भरतनाट्यम नृत्य शैली का प्राचीन नाम है। Option number C right answer जगह भरतनाट्यम। और याद रखिए कि जो भरतनाट्यम है यह पूछ देता है कभी-कभी कि ये कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, तो याद रखिएगा भरतनाट्यम जो है यह तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। कहाँ का है? तो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 28 नंबर क्वेश्चन कर रहा है माउंट एवरेस्ट दो बार फतह करने वाली महिला पहली महिला कौन है? तो देखिए ये क्वेश्चन तो जहां तक उम्मीद है, ज्यादातर जहां तक उम्मीद है साथियों कि आ सकता है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन अभी करंट में बहुत बार पूछा जा रहा है, ठीक है। कह रहा है कि माउंट एवरेस्ट दो बार फतह करने वाली पहली महिला कौन है? तो देखिए जो दो बार चढ़ी हुई है वो कौन है? तो संतोष यादव है। Option number A right answer हो जाएगा, संतोष यादव है। माउंट एवरेस्ट दो बार फतह करने वाली महिला कौन है? तो संतोष यादव है। और माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। माउंट एवरेस्ट जो है यह पूरे विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। और इसकी ऊंचाई अगर पूछते कितनी है तो याद रखिएगा कि एटी एट फोर्टी हंड्रेड यानी कि आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एटी सिक्स मीटर है, ठीक है। इसको याद रखिएगा आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट सिक्स मीटर एवरेस्ट की ऊंचाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना में शामिल नेता थे। तो देखिए गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना में शामिल नेता कौन कौन से थे? सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा, देखिए मार्शल जोसेफ टीटो भी थे, यहाँ पर पहला तो हो ही जाएगा, कर्नल नासिर भी थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू भी थे, यहाँ पर तीनों हो जाएगा, यानी राइट आंसर हो जाएगा option number D, A B एवं सी तीनों हो जाएगा, ठीक है। गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना में मार्शल जोसेफ टीटो, कर्नल नासिर एवं पंडित जवाहरलाल नेहरू भी शामिल थे। और गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना जो है 1961 में हुई थी। उन्नीस सौ अप्रैल 1961 याद रखिएगा, अप्रैल मंथ में, और 1961 में हुई थी, ठीक है। गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कब हुई थी? तो अप्रैल 1961 में हुई थी, इसको याद रखिएगा। चलिए थर्टी नंबर क्वेश्चन अब देखते हैं। कह रहा है thirty number question, last supper किसने चित्रित किया था? तो देखिए लास्ट सपर जो है यह लियोनार्डो दा विंसी ने चित्रित किया था। ऑप्शन नंबर किसमें दिया गया? Option number B right answer हो जाएगा, Leonardo da Vinci. Option number B right answer हो जाएगा। Next question thirty one number question. अच्छा, इसे थोड़ा सा आप लोग एक पॉइंट याद रखिएगा, जो, जो दिया गया है कि लास्ट सपर जो है किसने चित्रित किया था, तो देखिए यहाँ पर तो लियोनार्डो दा विंसी ने चित्रित किया था, इसको याद हो गया, ठीक है। मगर लियोनार्डो दा विंसी जो है यह इतालवी चित्रकार थे, इसको भी याद रखिएगा। लियोनार्डो दा विंसी जो है यह इतालवी चित्रकार थे। इनकी प्रसिद्ध चित्र जो है यह मोनालिसा थी। इनकी प्रसिद्ध चित्र कौन सी थी? तो मोनालिसा थी। और मोनालिसा चित्र एक ऐसा चित्र है कि बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। पूछ देता है कि मोनालिसा चित्र किसकी थी, सही आंसर हो जाएगा लियोनार्डो दा विंसी की थी, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा है साथियों कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य हैं। सही आंसर हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य जो हैं वो कौन कौन से हैं? राइट आंसर होगा चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और यूएसए। तो देखिए किसमें दिया गया है, चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और यूएसए। ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, option number C right answer हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य कौन कौन से हैं? चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और यूएसए है। और संयुक्त राष्ट्र की स्थापना जो है 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 24 अक्टूबर 1945 को, 1945 को जो है यह संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन कह रहा है उत्तर प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत धारण करता है? सही आंसर हो जाएगा, देखिए कितना प्रतिशत पूछ रहा है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश जो है यह भारत का कुल सात परसेंट क्षेत्रफल धारण करता है। कितना? तो सेवन परसेंट हो जाएगा। Option number C right answer हो जाएगा सेवन परसेंट। उत्तर प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का सेवन परसेंट प्रतिशत धारण करता है। Option number C right answer हो जाएगा। और इसके साथ याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख तैंतालीस हजार दो सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर है। कितना है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल पूछते कितना है? अभी देखिए जो दरोगा का एग्जाम हुआ था उसमें बिहार का क्षेत्रफल पूछा, पूछा था, तो हो सकता है कि उत्तर प्रदेश में यह भी पूछ दे कि उत्तर प्रदेश का टोटल क्षेत्रफल कितना है, तो इसको याद रखिएगा, आप लोग के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, ठीक है। हो जाएगा आप लोग का दो लाख तैंतालीस हजार दो सौ नब्बे, ठीक है, दो सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर है, ठीक है।
उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल 2,43,290 वर्ग किलोमीटर है। और देखिए देश के कुल क्षेत्रफल का अगर एग्जैक्ट अगर पूछ दे कि उत्तर प्रदेश, देखिए यहाँ पर तो ऑप्शन वाइज आप लोग का सेवन परसेंट राइट आंसर हो गया, मगर अगर एग्जैक्ट अगर पूछ दे तो याद रखिएगा कि देश के कुल क्षेत्रफल का जो है seven point thirty three percent क्षेत्र जो है उत्तर प्रदेश धारण करता है। ठीक है, अगर एग्जैक्ट अगर पूछ दे seven point thirty three percent अगर रहे तो आप लोग सबसे पहले इसी को मारिएगा, seven point thirty three percent जो है उत्तर प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का धारण करता है। चलिए थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र किस नगर में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा किस नगर में पूछ रहा है तो लखनऊ में। Option number B right answer Lucknow में। उत्तर प्रदेश में न्यायिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र जो है लखनऊ में स्थित है। Next question thirty four number question कह रहा है हॉकी खिलाड़ी, हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर उत्तर प्रदेश के किस जिले में एक हॉकी स्टेडियम बना है? तो किस जिले में बनाया गया है इनके नाम पर? सही आंसर हो जाएगा रायबरेली में बनाया गया है। Option number C right answer हो जाएगा रायबरेली में हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर एक स्टेडियम बनाया गया है। रायबरेली में हॉकी खिलाड़ी जो थी रानी रामपाल, इनके नाम पर एक स्टेडियम बनाया गया है। और जो राय और जो ये रानी रामपाल जो दिया गया है यहाँ पर रानी रामपाल, इससे संबंधित एक पॉइंट याद रखिएगा कि रानी रामपाल हरियाणा राज्य की निवासी हैं। रानी रामपाल जो है यह हरियाणा राज्य की निवासी तथा भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रह चुकी हैं। ठीक है, रानी रामपाल जो है हरियाणा राज्य की निवासी तथा भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं। और वर्तमान में भारतीय महिला हॉकी टीम की अगर कप्तान पूछ दे कौन सी है तो याद रखिएगा कि वर्तमान में यानी करंट में भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान सविता पुनिया है। कौन है? तो सविता पुनिया है। Next question thirty five number question करा है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो कि यानी कि एनसीआर की तर्ज पर एससीआर यानी कि राज्य राजधानी क्षेत्र बनाने का प्रस्ताव किस राज्य सरकार ने पारित किया है? तो किस राज्य सरकार ने पारित किया है? तो उत्तर प्रदेश ने पारित किया है। Option number B right answer हो जाएगा उत्तर प्रदेश ने पारित किया है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर की तर्ज पर राज्य राजधानी क्षेत्र एससीआर बनाने का प्रस्ताव जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने पारित किया है। Next question thirty six number question, tennis tournament French Open 2023, tennis tournament French Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो देखिए पुरुष एकल का खिताब जो है यह नोवाक जोकोविच ने जीता है। Option number C right answer हो जाएगा। टेनिस टूर्नामेंट फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है और नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का भी पुरुष एकल का खिताब जीता था। नोवाक जोकोविच तो थे, ये है, थे नहीं है, नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 का भी पुरुष एकल का खिताब जीता है। Next question thirty seven number question, करा है वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना किस राज्य ने शुरू की है? सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य ने वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना को शुरू किया है। और इस योजना का मुख्य उद्देश्य यह है, यानी कि वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना का मुख्य उद्देश्य यह है कि उत्तर प्रदेश के 75 जिलों को अलग-अलग खेलों से जोड़ना है। ठीक है, उत्तर प्रदेश के 75 जिलों को अलग-अलग खेलों से जोड़ना यह, यह योजना का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन 38 नंबर क्वेश्चन, भारत के महान न्यायवादी कौन है? तो देखिए भारत के महान न्यायवादी कौन है? सही आंसर हो जाएगा आर वेंकट रमणी है। Option number D right answer हो जाएगा। आर वेंकट रमणी जो है यह भारत के महान न्यायवादी हैं और आर वेंकट रमणी भारत के 16वें महान्यायवादी हैं। भारत के कौन से नंबर पर आते हैं? तो 16वें महान्यायवादी हैं ये आर वेंकट रमणी। और इनसे पहले, इनसे पहले जो महान्यायवादी कौन अगर पूछते थे तो याद रखिएगा कि के के वेणुगोपाल थे। कौन थे? तो के के वेणुगोपाल इनसे पहले भारत के महान्यायवादी थे। अच्छा, एक चीज आप लोग और याद रखिएगा जो यहाँ पर दिया हुआ है बीवीआर सुब्रमण्यम, देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। अगर बीवीआर सुब्रमण्यम से आप लोग को इंपॉर्टेंट बतलाएं तो वर्तमान में यानी कि करंट में बीवीआर सुब्रमण्यम जो है यह नीति आयोग के सीईओ हैं। ठीक है, नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन 39 नंबर क्वेश्चन, आयकर एक डैश है, तो आयकर एक क्या है? सही आंसर आयकर एक प्रत्यक्ष कर है। Option number B right answer हो जाएगा। आयकर जो है, आयकर एक प्रत्यक्ष कर है और आयकर वसूली करने का कार्य जो है केंद्र सरकार के आयकर विभाग का है। आयकर वसूली करने का काम केंद्र सरकार के आयकर विभाग का है। और भारत में आयकर जो है, आयकर अधिनियम 1961 के तहत लगाया जाता है। भारत में आयकर, आयकर अधिनियम 1961 के तहत, कौन से? तो 1961 के तहत लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 40 नंबर क्वेश्चन कह रहा है फेसबुक पर शो देखने के लिए निम्न में से कौन से प्लेटफॉर्म का उपयोग किया जाता है? तो देखिए फेसबुक पर शो देखने के लिए फेसबुक वॉच प्लेटफॉर्म का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर देखिए किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है Facebook watch, option number D right answer हो जाएगा। फेसबुक पर शो देखने के लिए फेसबुक वॉच प्लेटफॉर्म का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 नंबर क्वेश्चन, यहाँ से साथियों हम लोग का स्टार्ट होता है समान हिंदी का क्वेश्चन, यानी कि हिंदी का क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है। तो आइए इसको देखते हैं फटाफट। चलिए 41 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो देखिए यहाँ पर संयुक्त व्यंजन, व्यंजन पूछ रहा है कि कौन नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा फ, ये जो बी ऑप्शन में दिया गया है फ, ये संयुक्त व्यंजन नहीं है। और याद रखिएगा कि जिन व्यंजनों के उच्चारण में अन्य व्यंजनों की सहायता लेनी पड़ती है उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे कि छ हो गया, यहाँ पर जैसे पहला नंबर में आप लोग देख सकते हैं जो ये छ दिया हुआ है, तो छ में आप लोग का क प्लस, क प्लस स का उपयोग करेंगे तब जाकर के छ बनता है। फिर जैसे यहाँ पर त्र हो गया तो त प्लस र का प्रयोग करेंगे, त प्लस र, तब जाकर के त्र बनता है। तो इसी तरह से अगर दो वर्ड मिलकर के बना हुआ है तो उसको संयुक्त व्यंजन कहते हैं। तो फ यहाँ पर फ सीधा सीधा आता है, फ, फ में किसी भी दो वर्ड का उपयोग नहीं है।
चलिए आगे देखिए 42 नंबर क्वेश्चन कह रहा है नीचे कुछ मुहावरे दिए गए हैं, प्रत्येक के नीचे चार वैकल्पिक अर्थ है, यानी कि चार ये ऑप्शन दिए गए हैं और सही उत्तर का चयन करें, यानी कि मुहावरा का सही उत्तर बतलाना है। तो देखिए हुक्का भरना का क्या हो जाएगा, हुक्का भरना का हो जाएगा सेवा करना, option number D right answer. आगे बढ़िए, आसमान में उड़ना, तो आसमान में उड़ने का मुहावरा का अर्थ क्या हो जाएगा, डींग हाँकना होता है, option number D right answer. Next question 44 number, अंग अंग ढीला होना, तो अंग अंग ढीला होना का क्या हो जाएगा, तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा अंग अंग ढीला होने का अर्थ होगा बहुत थक जाना होगा यहाँ पर, option number A right answer बहुत थक जाना। नेक्स्ट है अंधा होना, अंधा होना का क्या हो जाएगा, अंधा होना का मतलब होता है कि जिस तरह से अंधा होना का जैसे विवेक खो देना एक तरह से हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है विवेक खो देना हो जाएगा, अंधा होना यानी कि विवेक खो देना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अब तो कह रहा है कि निम्नलिखित में से दिए गए निम्नलिखित में से कौन दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अच्छा पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है नहीं है। अच्छा आप लोग एक चीज नोट करते हैं साथियों, जैसे एग्जाम में दे देता है, यहाँ पर जैसे दे दिया पर्यायवाची, तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना कि फटाफट इस पूरे कथन को पढ़ेंगे नहीं, ये जो पूरा कथन है इसको पढ़ेंगे नहीं, सिर्फ पढ़ लेंगे पर्यायवाची। अच्छा इसका मतलब पर्यायवाची पूछ रहा है, तो जैसे सूर्य दे दिया तो इसका पर्यायवाची जो है दिनकर हो जाएगा, तो दिनकर को राइट मार देंगे, ऐसे कर देते हैं, रवि को राइट मार देंगे, भास्कर को भास्कर को राइट मार देंगे। मगर क्या यहाँ पर पूछ रहा है कि पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं पूछ रहा है। तो आप लोग जो भी ये तथ्य दिया रहता है, सबसे पहले जैसे कि ये तथ्य दिया रहता है निर्देश में, तो तथ्य को पॉइंट से एकदम अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़े, पहले पढ़िएगा, पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है, है या नहीं है। ऐसे ही पूछ जाता है कि विलोम शब्द है, कहीं कहीं पूछ जाता है विलोम शब्द कौन सा नहीं है, तो इसमें ध्यान देना पड़ता है, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या कह रहा था, कह रहा था कि सूर्य का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा सूर्य का पर्यायवाची शब्द ग्रह नहीं है, option number D right answer हो जाएगा ग्रह। ऐसे ही ठीक उसी तरह से पुष्प का पूछ रहा है, तो पुष्प का कौन सा हो जाएगा, पुष्प का फल पर्यायवाची शब्द नहीं होता है। नेक्स्ट है आग का, तो आग का कौन सा हो जाएगा, आग का पावक होना चाहिए ना, हाँ पावक ही होगा, नहीं पावक तो होता है, गगन होगा, गगन, आग का गगन हो जाएगा, गगन पर्यायवाची शब्द आग का नहीं है, option number B right answer हो जाएगा। यहाँ पर फिर कमल का पूछा है, तो कमल का शारदा जो है, शारदा, यह पर्यायवाची शब्द कमल का नहीं होता है। चलिए आगे देखिए फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित पंक्तियों में रस बतलाइए, यानी कि रस बतलाना है। इन देखिए यहाँ पर पंक्ति दिया गया है, आप लोग इसको ध्यान से पढ़िएगा, इसमें से रस को बतलाना है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर करुण। आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर जैसे कि ये सब कथन दिए हैं, तो कथन लंबा लंबा है, ये सब आप लोग पढ़ते रहिएगा, आइएगा टेलीग्राम पर, राइट आंसर हो जाएगा करुण। आगे बढ़ते हैं, देखिए जगुत्सा किस रस का अस्थायी भाव है, सही आंसर हो जाएगा जगुत्सा जो है किसका हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा देखिए विप्तस हो जाएगा यहाँ पर, option number B right answer होना चाहिए, विप्तस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 52 नंबर है, श्रृंगार रस का अस्थायी भाव बतलाइए। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव कौन सा हो जाएगा, तो श्रृंगार रस का अस्थायी भाव जो है रति होता है, option number D right answer रति होगा। बालक के प्रति प्रेम को क्या कहते हैं, तो देखिए बालक के प्रति प्रेम को जो है वात्सल्य कहा जाता है, option number C right answer हो जाएगा वात्सल्य कहा जाता है। Next question 54 number question, Prithviraj Raso किसकी रचना है, तो पृथ्वीराज रासो जो है यह किसकी रचना है, सही आंसर हो जाएगा चंद बरदाई का है, option number C right answer हो जाएगा। चंद बरदाई का जो है पृथ्वीराज रासो रचना है, option number C right answer होगा। Next question fifty fifty five number question कह रहा है भारत भारती किस भाषा में लिखा हुआ ग्रंथ है? तो भारत भारती जो है यह किस भाषा में लिखा हुआ है? तो खड़ी बोली भाषा में लिखा हुआ है। Next question fifty six number question, टस से मस नहीं होना मुहावरे के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, उपयुक्त में से कौन सा विकल्प सही है, यानी कि कौन सा जिसे चुनना है, यहाँ पर कौन सा राइट दिया गया है विकल्प में से, तो सही आंसर हो जाएगा टस से मस नहीं होना का मुहावरा का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए अनुनय विनय से न परिजना हो जाएगा, अनुनय विनय से न परिजना, option number B right answer हो जाएगा। Next question fifty seven number question है, कह रहा है पिसुन के सटीक समानार्थक शब्द का चयन करिए। तो देखिए पिसुन के सटीक समानार्थक शब्द का पूछ रहा है कि चयन करना है, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, देखिए चुगलखोर हो जाएगा, पिसुन का चुगलखोर हो जाए। Next question fifty eight number question कह रहा है श्री गणेश शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विलोम शब्द छाटिए। <clears throat> Shri Ganesh शब्द के लिए सही विलोम शब्द छाटना है, तो आइए देखते हैं विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इतिश्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर तो हो जाएगा राइट आंसर इतिश्री। श्री गणेश शब्द का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा? इतिश्री हो जाएगा। Next question fifty nine number question, अशुद्ध वर्तन को चिन्हित कीजिए। अशुद्ध वर्तनी को चिन्हित करना है, इनमें से कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा, देखिए अशुद्ध वर्तनी कह रहा है ना, तो अंतर्गत हो जाएगा, option number C. Next question sixty number, Bharat की प्राचीन भाषा है, तो भारत की प्राचीन भाषा संस्कृत है, सभी को मालूम होना चाहिए। कौन सा शब्द बहुवचन है? तो कौन सा शब्द इनमें से बहुवचन दिया गया है? सही आंसर हो जाएगा प्राण हो जाएगा, प्राण शब्द बहुवचन है। Next question sixty two number question कह रहा है सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो देखिए सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द सूर्या होता है, option number B right answer. Next question, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। तो देखिए स्त्रीलिंग शब्द का चयन करने के लिए पूछ रहा है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा स्थापना, option number A right answer स्थापना। Next question sixty four number question है, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो देखिए निश्चयवाचक सर्वनाम जो है ये कौन सा हो जाए, तो यहाँ पर यह होगा, यह जो है निश्चयवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गरुड़ शब्द कौन सा है? तो गरुड़ जो शब्द है यह लंबोदर है, option number C right answer. Next question, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? तो उपसर्ग रहित शब्द पूछ रहा है, तो यहाँ पर जो है सुरेश हो जाएगा, सुरेश ऑप्शन नंबर डी में देखिए दिया गया है, option number D right answer हो जाएगा। फिर कह रहा है देखिए नीचे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करिए। देखिए तत्सम शब्द जो है आप लोग याद रखिएगा तत्सम शब्द बहुत बार पूछता है, ठीक है, इसका चयन करना है। तो आइए देखते हैं कौन सा हो जाएगा।
देखिए तत्सम शब्द का चयन करना है तो 67 में दिया गया है धारित्री, सूरन, थान और फिर रात। तो यहाँ पर तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा धारित्री ही हो जाएगा, पहला नंबर हो जाएगा Dharitri, option number A right answer हो जाएगा। फिर उसमें से पूछ रहा है 68 का, इनमें से तत्सम बतलाना है कि कौन सा शब्द हो जाएगा। देखिए 68 में हो जाएगा आप लोग का तत्सम कौन सा हो जाएगा, तो उलुक हो जाएगा यहाँ पर, option number B right answer उलुक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्य में कितने रस माने जाते हैं? काव्य में कितने रस माने जाते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा काव्य में 9 रस माने जाते हैं। कितने? तो 9 रस माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर देखिए किसमें दिया गया है, 9, हाँ सी में दिया गया है, option number C right answer हो जाएगा। और याद रखिएगा कि नौ रस में जो जो शब्द आते हैं आप लोग उसको नोट कर लीजिए, अगर आप लोग नोट करना चाहते हो तो। श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स, अद्भुत और शांत रस। नोट कर लीजिए, नौ रस में आता है कौन कौन सा? श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स, अद्भुत और शांत रस। आगे बढ़िए, देखते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो देखिए छंद का सर्वप्रथम उल्लेख जो है कहाँ पर मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। Option number A right answer Rigveda. Next question 71 number question है, हिंदी में स्वर्ण वर्ण की संख्या कितनी है? तो हिंदी में स्वर्ण वर्ण की जो संख्या है वो कितनी है? चलिए ये क्वेश्चन आप लोग बतलाइए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है और आप लोग अगर एग्जाम दे रहे हैं कॉम्पिटेटिव लेवल का तो आप लोग को इतना तो मालूम होना ही चाहिए। हिंदी में तो आप लोग का गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। हिंदी में स्वर्ण वर्ण की संख्या कितनी है आप लोग चलिए बतलाइए। चलिए अब कर रहा है 72 से 76 नंबर, देखिए यहाँ पर कथन दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग इस कथन को पढ़िएगा अच्छे से। देखिए लंबा कथन है, अगर हम कथन पढ़ने लगेंगे तो लंबा जाएगा, इसलिए आप लोग को टेलीग्राम पर पीडीएफ देते हैं। आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए, वहाँ पर पीडीएफ लेकर के अच्छे से खुद से एक बार रीड, रीडिंग डालिए, रीडिंग डाल करके फिर जो हम आंसर बतलाए हैं उसको आप लोग नोट कर लीजिए और आंसर को खुद से एक बार मारिए और जब जा करके आंसर से मैच करिए कि आप लोग का कितना सही आ रहा है, ठीक है। जो भी हम यहाँ पर आंसर बतलाते हैं यूट्यूब पर, आप लोग इसका आंसर को नोट करते जाइए और जो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, पीडीएफ लेकर के आप लोग खुद से एक बार रिवीजन मारिए और फिर मिलाइए कि आप लोग का कितना सही हो पा रहा है। दो तीन बार रिवीजन करने से प्रैक्टिस जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, मजबूत हो जाता है। चलिए देखिए 72 नंबर क्वेश्चन करा है, कथन पढ़ लीजिएगा, उसके बाद हम आप लोग को राइट आंसर बतलाते रहे हैं। यहाँ पर 72 का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? देखिए 72 का सिर्फ हम राइट आंसर बतला रहे हैं, याद रखिएगा, आप लोग आकर कैसे से पढ़िएगा। यहाँ पर 72 का option number A right answer हो जाएगा। 73 का कौन सा हो जाएगा? 73 का हो जाएगा, इसका भी ऑप्शन नंबर ए ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 74, तो 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कथन पढ़िएगा आप लोग, कथन जरूर पढ़िएगा, छोड़िएगा नहीं, मिस मत करिएगा, क्योंकि देखिए कथन पढ़ने से क्या होगा ना, आप लोग का अभ्यास होगा कि किस टाइप का कथन पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। और यूपी पुलिस में हर बार कथन एक देता ही है, ध्यान में रखिएगा। तो 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
आगे बढ़िए, देखिए तत्व दृष्टि के सौंदर्य, तो देखिए ये भी यहाँ पर हो जाएगा तत्व दृष्टि के सौंदर्य, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ से आप लोग का अलग क्वेश्चन हो गया, ये दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है, ये कथन में से नहीं है। तत्व दृष्टि से सौंदर्य कौन सा हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा तत्व दृष्टि से सौंदर्य जो है चेतना का फल है। Option number A right answer चेतना का फल है। नेक्स्ट क्वेश्चन 77 नंबर क्वेश्चन करा है, दिवस अवसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परिसी धीरे धीरे में अलंकार है। तो वह संध्या सुंदरी परिसी धीरे धीरे में अलंकार कौन सा हो जाएगा, तो उपमा होगा। Option number A right answer हो जाएगा उपमा। अब देखिए साथियों यहाँ से आप लोग का देखिए रीजनिंग का सवाल दिया गया है, तो आप लोग जो है इसको आप लोग खुद से बनाइएगा। अगर आप लोग को नहीं आएगा तो मैथ रीजनिंग से जो भी सवाल दिए गए हैं अगर आप लोग को नहीं आता है टेलीग्राम पर हम पीडीएफ देंगे, आप लोग बनाइए खुद से। अगर नहीं आएगा तो आप लोग हमसे बतलाइएगा टेलीग्राम पर ही, आप लोग को हम जो भी क्वेश्चन में आप लोग को प्रॉब्लम होगा उसको हम बना करके सॉल्व करके आप लोग को अच्छे से समझा देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली ऐसी डेली प्रैक्टिस सेट आप लोग कर सके। और जो भी बच्चे बीएससी का तैयारी कर रहे हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बीएससी का भी जो क्लास है डेली हमारे चैनल पर अपलोड किया जाता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।